नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है aarvistudyiq चैनल के इंग्लिश क्लासेस पे। आज हम देखेंगे सेंटेंस फार्मूला नंबर फाइव, अर्थात आज हम देखेंगे एक ऐसा सेंटेंस जो स्टार्ट होता है वर्ब के पहले रूप से, उसके बाद ऑब्जेक्ट और एक कॉमन वर्ड जिसको हम एस आई से कहते हैं, जिसको हम अगर हिंदी में कहें तो उस टाइप के सेंटेंस स्ट्रक्चर किस टाइप के होंगे। जैसे मैं कहता हूँ नमक डालो, जैसे मैं कहता हूँ अपने जूते उतारो, जैसे मैं कहता हूँ मुझे गले लगाओ, जैसे मैं कहता हूँ पानी को, पौधे को पानी दो, और जैसे मैं कहता हूँ फ़ोन का उत्तर दो। अर्थात जिस वाक्य में ऐसे वाक्य जहाँ पे एस आई से कॉमनली लिखा होता है, लगा हुआ होता है, वहाँ पे उस प्रकार के वाक्यों के how to speak in English, कैसे हम इंग्लिश में हम कैसे बोलेंगे कन्वर्सेशन के, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अगर हम सेंटेंस स्ट्रक्चर फार्मूले की बात करते हैं, अगर हम सेंटेंस स्ट्रक्चर फार्मूले की बात करते हैं तो सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसा होगा, वर्ब का पहला रूप, ऑब्जेक्ट, और उसके बाद एक सेंटेंस लगा रहेगा, एक कंजक्शन वर्ड लगा रहेगा एज आई से, एज आई से, जिसका प्राइमरीली अर्थ होता है जैसे मैं कहता हूँ, जैसे मैं कहता हूँ। तो चलिए इसको उदाहरण से देखते हैं। जैसे मैं कहता हूँ दरवाजा बंद कर दो, close the door as I say. यहाँ पे आप देखते हैं जैसे क्लोज, ये हो गया वर्ब हो गया, वर्ब का पहला रूप, वर्ब का पहला रूप द डोर, ये हो गया ऑब्जेक्ट, एज आई से ये क्या हो गया, ये हो जाएगा एक कंजक्शन वर्ड जिसको हम कहते हैं एज आई से, और हिंदी में होता है जैसे मैं कहता हूँ। तो इसको हम हिंदी में कैसे बोलेंगे, जैसे मैं कहता हूँ दरवाजा बंद कर दो, जैसे मैं कहता हूँ दरवाजा बंद कर दो, close the door as I say, close the door as I say. अगला वर्ड देखते हैं, जैसे मैं कहता हूँ अपना होमवर्क पूरा करो, finish your homework as I say. अगर इस वाक्य को देखेंगे तो यहाँ पे जो फिनिश्ड है ये है वर्ब का पहला रूप, ये वर्ब का क्या है, पहला रूप। योर होमवर्क ये हो गया ऑब्जेक्ट, एज आई से ये कंजक्शन वर्ड, एज आई से का अर्थ होता है जैसे मैं कहता हूँ, जैसे मैं कहता हूँ अपना होमवर्क पूरा करो, finish your homework as I say. जैसे मैं कहता हूँ सीढ़ियाँ चढ़ो, take a stair as I say, take a stair as I say, जैसा मैं कहता हूँ के लिए एज आई से, ठीक है। Take a stair, take the stair as I say. जैसा मैं कहता हूँ अपनी आवाज धीमी रखो, keep your voice down as I say, keep your voice down as I say. जैसा मैं कहता हूँ अपनी आवाज धीमी रखो। जैसा मैं कहता हूँ लाइट बंद कर दो, turn off the light as I say. किसी को अगर हम बोलेंगे जैसा मैं कहता हूँ उस प्रकार से अपनी लाइट बंद करो, तो उसको हम क्या कहेंगे, turn off the light as I say, turn off the light as I say.
जैसा मैं कहता हूँ अपने हाथ धो लो, जैसे कि खाना खाने के बाद या किसी भी प्रकार का खाना खाने के पहले अगर किसी को कहना है कि पहले आप, जैसा मैं इंस्ट्रक्शन दे रहा हूँ वैसे सबसे पहले आप अपने हाथ धो लो, तो उसको इंग्लिश में हम कैसा कहेंगे? Wash your hand as I say, wash your hands as I say. जैसा मैं कहता हूँ अपनी जैकेट पहन लो, put your put on your jacket as I say, put on your jacket as I say. यहाँ पे देखो एज आई से, ये क्या है? कंजक्शन वर्ड है, जिसका मतलब होता है जैसे मैं कहता हूँ। पुट ऑन योर जैकेट, अपनी जैकेट पहनो, जैसा मैं कहता हूँ, जैसा मैं कहता हूँ उस प्रकार से अपनी जैकेट पहनो। जैसा मैं कहता हूँ नमक डालो, pass the salt as I say, pass the salt as I say. जैसा मैं कहता हूँ अपने जूते उतारो, take your shoes off as I say. जैसा मैं कहता हूँ मुझे गले लगाओ, किसी को अगर कहना है कि जैसा मैं कहता हूँ उस प्रकार से मुझे गले लगाओ, नहीं ये ऑर्डर नहीं होगा, रिस्पेक्टफुली बोल दो, जैसा मैं कहता हूँ मुझे गले लगाओ, तो इसको हम कैसे बोलेंगे? Give me a hug as I say, give me a hug as I say please. Please लिख दीजिए यहाँ पे, तो क्या होगा? जैसा मैं कहता हूँ मुझे गले लगाओ, कृपया मुझे गले लगाओ, उसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Give me a hug as I say. Order नहीं देना है इसको, ठीक है। जैसा मैं कहता हूँ पौधे को पानी दो, water the plant as I say, water the plant as I say. जैसा मैं कहता हूँ कुत्ते को खाना खिलाओ, feed the dog as I say, feed the dog as I say. अगर आपके घर में कहीं डॉगी है या डॉग है, अगर उस किसी को बोलना है कि जैसा मैं कहता हूँ वैसा कुत्ते को खाना खिलाओ, तो आपको क्या बोलना है? Feed the dog as I say, feed the dog as I say. जैसा मैं कहता हूँ फोन का उत्तर दो, answer the phone as I say, answer the phone as I say. यहाँ पे अगर सेंटेंस स्ट्रक्चर आप देख रहे होंगे, जितने भी वर्ड है उसमें क्या होगा, ये वर्ब का पहला रूप हो जाता है, ये ऑब्जेक्ट हो जाता है और ये कंजक्शन वर्ड है, ठीक है। तो जैसा मैं कहता हूँ ये क्या हो जाएगा, इंग्लिश में हम उसका क्या बोलेंगे, as I say. As I say क्या हो जाएगा, इस सेंटेंस का कंजक्शन। जैसा मैं कहता हूँ मेल जांचे, check the mail as I say. अब दोस्तों इसी प्रकार के वाक्यों को आपको प्रैक्टिस करते रहना है और जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप इस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर में और इंग्लिश कन्वर्सेशन में परफेक्ट होंगे। तो दोस्तों जाते जाते आपको कुछ उदाहरण देते जा रहे हैं जिसको आपको घर में प्रैक्टिस करना है और इसका आंसर हमारे कमेंट्स बॉक्स बॉक्स में ज़रूर लिखना है। जैसे कि उदाहरण है, जैसा मैं कहता हूँ यहाँ आओ, जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही रुको, जैसा मैं कहता हूँ सावधान रहो, जैसा मैं कहता हूँ जल्दी करो, इस प्रकार के जितने, इस प्रकार के जितने वाक्य है उसको आपको घर में ही लाना है, घर में ही प्रैक्टिस करना है और जितना ज़्यादा भी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा आपको इंग्लिश कन्वर्सेशन करना आएगा। प्रैक्टिस मैन बी परफेक्ट। जितना ज़्यादा आप इंग्लिश कन्वर्सेशन करेंगे उतना ज़्यादा आपको इंग्लिश अंडरस्टैंडिंग होगी, उतना ज़्यादा आप इंग्लिश बहुत अच्छे से बोल पाएंगे।